हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं आज आपसे बात करूंगा कि आपको एनसीईआरटी जितनी भी आपकी बेसिक बुक्स है और दैनिक जागरण या फिर द हिंदू जो न्यूज़पेपर है उसके शॉर्ट नोट्स आपको किस तरीके से बनाने हैं। और शॉर्ट नोट्स क्यों बनाने ज़रूरी हैं, क्योंकि UPSC का जो सिलेबस है वो काफ़ी बड़ा है, बहुत सारे आपके सब्जेक्ट्स हैं, उसमें ऐसे जीएस पेपर 1 2 3 4, फिर वो ऑप्शनल पेपर, और इसके कारण होता क्या है कि अगर आप शॉर्ट नोट्स नहीं बनाकर रखते हो, आप बेसिक बुक्स को पढ़ते रहते हो, तो जो रिवीजन है उसमें भी काफ़ी टाइम लगता है और चीज़ों को लेकर जो क्लैरिटी है, और UPSC जब मेंस में हम कोई भी क्वेश्चन को जब अटेम्प्ट करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स नहीं रहते, और उसका एक जो बड़ा रीज़न है वो रहता है कि हमने जो टॉपिक्स हैं उनमें पॉइंट्स जो रहते हैं, की पॉइंट्स, उनको रिविज़न नहीं किया, उन टॉपिक्स पर हमारी पकड़ नहीं है। और पकड़ कब हो पाएगी, जब आपके पास उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से संबंधित आपके पास शॉर्ट नोट्स रहेंगे, एनसीईआरटी के शॉर्ट नोट्स रहेंगे, आपके पास न्यूज़पेपर के शॉर्ट नोट्स रहेंगे, ताकि जो लास्ट मंथ रहेगा एग्जाम का उसमें आप उनको पर्टिकुलर रिवीजन कर सको। तो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि किस तरीके से मैंने अपने शॉर्ट नोट्स को प्रिपेयर किया है और जो आपको हेल्प कर सकते हैं कि आप भी उसी वे में अपने शॉर्ट नोट्स को बना सकते हो, चाहे वो एनसीईआरटी हो या बेसिक बुक्स को। तो अभी हम देखते हैं कि कैसे मैंने अपने शॉर्ट नोट्स को बनाया है। हाँ तो डियर फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे कि कैसे मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं। तो जैसे ये इकोनॉमिक्स का एनसीईआरटी है नाइन्थ क्लास का, तो इसमें आपने देखा होगा कि पहले प्रस्तावना है, तो ये मैंने वैसे ही इकोनॉमिक्स का लिख दिया, लेकिन फर्स्ट चैप्टर है पालमपुर गांव की कहानी। तो इसमें पालमपुर गांव में मुख्य कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ है, फिर उत्पादन की क्रियाएं, तो उसमें हमें हमेशा हमें पता है कि land, labour and capital and entrepreneurship, ये सभी हमें जो, जो भी प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ है उसमें आती है। फिर उसके बाद में उसमें दे रखा है कि जो भी फिजिकल जो कैपिटल है उसमें दो टाइप की है, फिक्स कैपिटल, फंक्शनल कैपिटल। तो इस तरीके से मैंने शॉर्ट नोट्स इसके बनाए हैं और कितने पेज दूसरी तरफ लिखा हुआ भी नहीं है। तो हमने इस एनसीईआरटी को, जो मैंने इस एनसीईआरटी को लगभग 10 पेज में ख़त्म किया है, लेकिन अगर दोनों तरफ लिखते तो केवल 5 पेज में एनसीईआरटी हमारी कंप्लीट हो जाती। तो 5 पेज में कंप्लीट होने से फ़ायदा क्या है कि बार-बार हम अच्छे से रिविज़न कर सकते हैं इसको और हमें एनसीईआरटी बर्डन नहीं लगेगी। ये 10th क्लास की एनसीईआरटी है जिसको मैंने लगभग 11 पेज में ख़त्म किया है, लेकिन दूसरी तरफ नहीं लिखे तो ये अगेन ये 5 पेज में हमारी एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाएगी। उसी तरीके से टेंथ इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी, उसमें भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको आपको लिख लेना है कि औपनिवेशिक काल में निम्न आर्थिक विकास जो था, जो लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट था, उसके क्या-क्या रीजन्स रहे, और ये डायरेक्टली UPSC में क्वेश्चन पूछता है। इस बार जब हम हमें पता है कि कई बार वो कृषि का व्यवसायीकरण से संबंधित क्वेश्चन भी पूछा गया था, विऔद्योगिकरण कैसे किया अंग्रेजों ने, इस टाइप का आप डायग्राम भी बना सकते हो। तो इस टाइप से आप अपने शॉर्ट नोट्स को क्या कर सकते हो, बना सकते हो। और मैं, मेरा एक रिक्वेस्ट भी आ रहेगा कि आप ऐसा डिमांड नहीं करोगे कि सर ये शॉर्ट नोट्स का हमें PDF भेज दीजिए, हम भी देखना चाहेंगे। आपको मैंने दिखा दिया कि किस तरीके से आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। आपको शॉर्ट नोट्स खुद से ही बनाने हैं, खुद के ही बनाने हैं, तभी जाकर आप बेहतर परफॉर्मेंस कर पाओगे। अगर आपने टॉपर्स के शॉर्ट नोट्स पढ़े तो वो आपके लिए नोट्स बन जाएंगे, ना कि शॉर्ट नोट्स खुद के। जब नोट्स बनेंगे तो आपके ऊपर खुद को बर्डन आएगा और उसमें बड़ी दिक्कत होगी। इसी तरीके से जैसे ये है एंशिएंट जो एंशिएंट की जो ओल्ड एनसीईआरटी है उसके मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं। साथ ही में मैंने ये भी किया कि जो ये मैप्स है तो मैप को हम यहाँ पर डायरेक्टली मैंने एनसीईआरटी के मैप को ही काट के लगा दिया ताकि दोबारा मुझे एनसीईआरटी पढ़ना ना पड़े और ये इजीली भी कवर हो जाए सारा कंप्लीट। तो आप ऐसे पूरा नोट्स बना सकते हो। और ये नोट्स अब मेरे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ चीज़ें मुझे पता थी, कुछ चीज़ें मुझे नहीं पता थी, तो मुझे जो पता है उनको मैंने इसमें नहीं लिखा, जो मुझे लगा कि इसको मुझे लिखना चाहिए मेरे इंपॉर्टेंस के लिए वो मैंने इसमें इंक्लूड किया। तो आप अपने अनुसार जो आपको लगता है कि इन बातों को मुझे इंक्लूड करना चाहिए अपने उसमें, वो आपको इंक्लूड करना है, और जो आपको लगता है कि नहीं ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है वो आपको इंक्लूड नहीं करना। इसी तरीके से जैसे ये जून 2019 में मैंने दैनिक जागरण का एक नोट्स बनाया था, किस तरीके से पूरा ये पूरा एक महीने का है, जिसमें आप वन जून से लेकर पूरा थर्टी जून थर्टी जून तक का पूरा आपके पास न्यूज़पेपर है। तो उसमें डेली जैसे एक जून का ये पेपर है तो एक जून में आप देखोगे कि दैनिक जागरण के पेज नंबर वन पर पीएम किसान सम्मान निधि योजना आई थी, तो इसके बारे में हमने लिख दिया। किसान पेंशन योजना है दूसरा टॉपिक। फिर देशव्यापी टीकाकरण योजना है पशुओं के लिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसमें लिख सकते हो कि इंडिया में एग्रीकल्चर जो है, पशुधन है, वो क्यों इंपॉर्टेंट है किसानों के लिए, उसमें क्या किया जाना चाहिए, तो इसमें आप एग्जाम्पल डाल सकते हो। ये एशियन का एक था, चुनाव आचार संहिता है, उसके बाद अमेरिका इंडिया टू प्लस टू वार्ता, आईपीसी की धारा तीन सौ सतहत्तर, ये हमेशा इस बार फिर एक अगर आप क्वेश्चन देखोगे Ethics में, तो Ethics में कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी एक क्वेश्चन है आया था पहला ही नंबर का कि कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी क्या होता है, और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के कौन से ऐसे डिसीजन हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी को बरकरार रखते हैं। तो उसमें एक एग्जांपल आप ये भी डाल सकते थे, प्रोजेक्ट टाइगर, और उसके बाद GSP general system of preference India and USA को लेकर जो भी प्रॉब्लम चल रही थी टैरिफ को लेकर, उसके बाद विदेशी व्यापार में कौन कौन सी चुनौतियां इंडिया के लिए, उसके बाद इंडोनेशिया, और इस बार जैसे माउंट आगुंग, इसमें ज्वालामुखी मतलब विस्फोट हुआ था, और इस बार क्वेश्चन भी था कि पर्टिकुलर इस एक ईयर में या रिसेंट ईयर में कौन कौन से ज्वालामुखी वोल्केनो विस्फोट हुए। तो आपको कहीं ना कहीं छोटी छोटी बातें आपके पास इकट्ठी रखनी है, और एक क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के कि कौन कौन से आज के डेट में जो आज जो मैंने न्यूज़पेपर पढ़ा था एक जून को, उससे संबंधित क्वेश्चन कौन कौन से प्रीवियस ईयर में आए हैं, तो वो पेपर भी आपको प्रीवियस ईयर के देखते रहना है। तो जैसे हमने एक जून का किया, फिर दो जून में केवल पाँच टॉपिक हैं, फिर ये थ्री जून का है, जिसमें लगभग हमारे सेवन टॉपिक हैं। ऐसे करके हर डे का, चाहे वो चार हो, पाँच हो, छः, सात, ये पूरा हर एक डे का क्या है न्यूज़पेपर आपको ऐसे बनाना है। इसमें टाइम ज़रूर लगेगा, एक से दो घंटे, दो घंटे या तीन घंटे, लेकिन एक बार जब आप बना दोगे तो उसके बाद क्या होगा कि ईजिली आपको सारी बातें समझ में भी आएगी और आपके लिए वो फ्यूचर में जो बनाने हैं, अगर किसी भी बुक से, ये हमारा है भारत की राज्य व्यवस्था में पॉलिटी लक्ष्मीकांत, एम लक्ष्मीकांत, तो आपको ये भी याद रखना है कि जब भी इस बुक को पढ़ोगे तो पहले जब आपको अगर इसका शॉर्ट नोट्स भी बनाना है तो पहले क्या करना है, आपको इस बुक को बुक को अच्छे से पढ़ना है चैप्टर वाइज, और अच्छे से पढ़ने के बाद ही आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। जैसे मैं इसमें जब भी पढ़ता था तो मैं शॉर्ट नोट्स इस टाइप के बना लेता था, और ये बनाने के बाद मैंने इसका लगभग पंद्रह से बीस बार रिवीजन किया अच्छे से, बार बार इसको पढ़ा, उसके बाद मैंने इसके शॉर्ट नोट्स बनाए थे। और ये आपको दिख भी रहा होगा कि इस बुक को मैंने कितनी बार पढ़ा होगा। तो आपको अगर बार बार इस बुक को पढ़ोगे, कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगते हैं उनको आपको ऐसे यहाँ पर अटैच कर लेना है, ताकि आपको पढ़ने के लिए फ्यूचर में जो भी आपको पढ़ते समय जो भी आ, कोई भी पॉइंट्स हैं जिनको पहले आपकी निगाह पड़नी चाहिए, तो ऐसे आप उसको ऐड भी कर सकते हो, ताकि आपके लिए फ्यूचर में आ, पढ़ते समय ईजी रहे। तो ये कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगी फ्यूचर में जब भी एग्ज़ाम दोगे। ये जैसे एग्जाम्पल थे, जो क्वेश्चन पेपर था, तो ये मैंने इसको भी किया कि इस चैप्टर में मेरी कितनी कमांड है, तो क्वेश्चन को मैंने कितने सोल्व किया। तो ऐसे करके आप हर, और कोई पेपर है, अगर दैनिक जागरण में आपको लग रहा है कि कोई इंपॉर्टेंट, कोई अच्छा कोई आर्टिकल आया कॉलेज में सुधार की दरकार, तो ऐसा कोई आपको लगता है तो आप उसको चिपका भी सकते हो, जैसे मैंने चिपकाया, और इससे आपका क्रिस्टल क्लियरिटी भी आती है। तो पेज फर्स्ट से लेकर लास्ट तक सेम आपको यही करना है, छोड़ना नहीं है कि प्रीवियस पहले जो चैप्टर हैं उन पर आपको ज़्यादा ध्यान देना, लास्ट में आप छोड़ दोगे। तो ऐसे करके आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो हैं उनको भी यहाँ पर सोल्व करना है। तो ऐसे आपको हर एक जो बुक है, कोई भी वो बुक रहे, उस पर आपको कमांड बनानी है माय डियर फ्रेंड्स। इसी तरीके से मैंने जैसे ये अगर हम बात करें प्रस्तावना, जैसे इकोनॉमिक्स का रमेश सिंह है, तो उसी की तर के भी मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए। तो आपको करना क्या है, पहले आप जब आप देखोगे तो पेपर थर्ड, पेपर थर्ड में पहले आपके पास सिलेबस होना चाहिए कि सिलेबस में क्या क्या है। आप यूं ही रमेश सिंह को उठा के पढ़ना स्टार्ट मत करो, पहले आप paper GS paper first, second, third and fourth, उसके आपके पास ये होना चाहिए कि हाँ ये सिलेबस है। सिलेबस के बाद फिर आप चैप्टर स्टार्ट करो कि हाँ इन इस रमेश सिंह में कौन कौन से मेरे चैप्टर्स कंप्लीट हो रहे हैं, तो इसका चैप्टर फर्स्ट हो गया, फिर इसका चैप्टर सेकंड जैसे ग्रोथ, डेवलपमेंट, हैप्पीनेस, और ये ज़्यादातर आपके मेंस में काम आता है। अगर आपको अच्छे से आएगा तो आप इजीली इसको क्या कर दोगे, बहुत अच्छे से। भारत में प्लानिंग, तो प्लानिंग में क्या क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंक्लूसिव ग्रोथ, फिर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स कौन कौन से हुए इंडिया में, फिर इन्फ्लेशन एंड बिजनेस साइकिल, इस बार भी इन्फ्लेशन से संबंधित भी क्वेश्चन था 2021 में। एग्रीकल्चर एंड फूड मैनेजमेंट में हमेशा क्वेश्चन आते हैं, इस बार भी पूछा गया था। लैंड रिफॉर्म्स को देखो कितना अच्छे से दे रखा है 2021 में। अगर बात करें इकोनॉमिक्स में, तो इकोनॉमिक्स में लैंड रिफॉर्म से डायरेक्टली क्वेश्चन था, तो अगर आपका पढ़ा लिखा है, पढ़ा हुआ है तो आप इजीली कर सकते हो। उसके बाद जो भी डाइवर्सिफिकेशन है, ग्रीन रिवोल्यूशन संबंधित क्वेश्चन आ ही जाते हैं क्रॉपिंग पैटर्न से। इस बार भी क्वेश्चन था कि क्रॉपिंग पैटर्न या क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन का क्या इंपॉर्टेंट रोल है। एमएसपी से संबंधित कोई ना कोई क्वेश्चन आ, आ जाते हैं, सब्सिडी, तो ये सभी जिस टाइप से मैंने आपको बताया कि किस टाइप से हर चैप्टर का मैंने शॉर्ट नोट्स बना के तैयार कर रखा है, तो उसी तरीके से आपको भी कोशिश करना कि बुक्स के आप शॉर्ट नोट्स ज़रूर बना के रखो। ज़्यादा भारी भरकम भी शॉर्ट नोट्स नहीं बनाने हैं, इतने ईजिली बनाना है कि आप उन्हें लास्ट एंड फाइनल जो टाइम रहे, लास्ट वीक एग्ज़ाम से पहले रहे, उसमें ईजिली आप उनको फटाफट रिवीजन कर सको और मेंस के टाइम भी आप उनको अच्छे से रिवीजन कर सको। तो डियर फ्रेंड्स, हमने पूरा मैंने बात किया कि शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं और आपको समझ में भी आया होगा। तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि किस तरीके से आपको चीज़ों को मैनेज करना है, बुक्स के शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, ताकि लास्ट एंड फाइनल जो टाइम रहता है एग्ज़ाम का, एग्ज़ाम से पंद्रह दिन पहले आप इजीली उन नोट्स को बार बार रिवीजन कर सकते हो और एक कॉन्फिडेंस जनरेट हो जाता है शॉर्ट नोट्स बनाने के बाद। और मेरा अगेन आपको एक सजेशन रहेगा कि शॉर्ट नोट्स आपके खुद के होने चाहिए। मैंने आपको तरीका बता दिया है, आप इधर इधर किसी भी टॉपर्स के शॉर्ट नोट्स के चक्कर में मत पड़ना कि ये शॉर्ट नोट्स इकट्ठे हो जाएं, उन उसके शॉर्ट नोट्स मैं इकट्ठे कर लेता हूँ। आप खुद के जब बनाकर शॉर्ट नोट्स बनाओगे और उनको पढ़ोगे तभी जाकर आप बेटर परफॉर्मेंस एग्जाम में कर पाओगे। इसलिए मेरा यही सजेशन रहेगा कि अपने शॉर्ट नोट्स बनाएं। और मेरा आप सभी को best wishes my dear friends. Again thank you, thank you very much.